जुलाई के महिने में सभी नौ ग्रहों में सिर्फ दो ग्रहों का ही राशी परिवर्थन होगा इसके अलावा इस महिने 5 जुलाई को चंदर गहन भी है जब जब ग्रहों का राशी परिवर्थन होता है तो सभी 12 राशियों पर इसका असर होता है जुलाई के महिने में सिर्फ सूर्य और बुट ग्रह अपना स्थान परिवर्थित करेंगे। सूर्य 17 जुलाई को सूर्य का राशी परिवर्थन होगा। सूर्य इस दिन कर्क राशी में प्रवेश करेगा। सभी ग्रहों में सूर्य को राजा की पद्वी मिली हुई है। जोतिश में सोरे को तेज, मान सम्मान और यश का कारक ग्रह माना जाता है। चंद्रमा चंद्रमा हर धाई दिनों में राशी परिवर्तित करता है। जुलाई के महिने में चंद्रग्रहन लगेगा, चंद्रग्रहन पांच जुलाई को लगेगा। ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा ये चंद्र ग्रहन उपक्षाया चंद्र ग्रहन होगा जिसमें चंद्रमा परमाद्र प्रित्वी की धुमिल सिछाया पड़ेगी बुद्ध, 12 जुलाई को बुद्ध वक्री से मारगी हो जाएगा बुद्ध मौजूदा समय में मिथन राशी में है चलिए आपको बताते हैं जुलाई महम में राशियों पर ग्रहों के परिवर्तन का क्या फर्क पड़ेगा इन दो ग्रहों का स्थान परिवर्तन शुब फल लेकर आएगा व्रिश, मिथुन, कोंभ और कन्या राशी के लिए जबकि ये अशुप साबित हो सकता है मेश, मेन, धनू और तुला राशी के लिए जबकि बाकी राशियों पर इसका मिला जुला असर देखने को मिलेगा वीडियो डेस्क अमरुजाला डाट कॉम डाउनलोड करें अमरुजाला है और पाएं खबरें लगातार अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें